दोस्तो आपका हमारे यूट्यूब शेनल पर स्वागत है दोस्तो यदि आप किसी लड़की को पसंद करने लगे हैं या आपको उससे प्यार हो गया है लेकिन आप समझ नहीं पा रहे हैं कि आपको लेकर लड़की के मन में क्या चल रहा है और लड़की आपके बारे में क्या सोचती है यानि कि यदि आप जानना चाहते हैं कि लड़की आप से प्यार करना चाहती है या नहीं तो इन तरीकों से आसानी से समझ सकते हैं कि उसके दिल में आपको लेकर क्या चल रहा है चलो बताते हैं दोस्तो यदि आपने अभी तक एस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर और पर किलिक करें दोस्तो यदि लड़की से आपकी जन परचे नहीं है यनि कि यदि आप दोनों एक दूसरे के लिए अंजान हैं लेकिन आपको उससे प्यार हो गया है और आप उसे प्रिपोज करना चाहते हैं तो लड़की को प्रिपोज करने से पहले आप लड़की के नज़्दीक जाएं और उसे किसी न किसी तरीके से इंप्रेस करने की कोशिस करें किनको यदि लड़की आप में इंट्रेस्ट नहीं ले रही है आपको भाव नहीं दे रही है तो इसका अर्थ है कि आप उसे अभी प्रिपोज ना करें क्योंकि आपके प्रिपोज करने पर लड़की बिना को सो signal देने लगे हैं किन्तु यदि लड़की आप से कहती है कि मैं अभी लब अफेयर या relationship के लिए तयार नहीं हूँ तो इसका सीधा सा मतलब है कि लड़की को आप में कोई interest ही नहीं है या लड़की आप से प्रेम संबंध नहीं रखना चाहती थाड़ नमबर दोस्तो यदि लड़की आप से कहती है कि अभी मुझे अपने career पर focus करना है या खुद पर ज़्यादा ध्यान देना है तो इसका मतलब है कि वह अभी आपके साथ प्यार ब्यार के चकर में नहीं पढ़ना चाहती या उसे आप में बिल्कुल भी interest नहीं है फोर्थ नमबर दोस्तो यदि आप लड़की से अपने दिल की बात कहते हैं और यदि लड़की आपसे कहती है कि मैं आपको इस नजर से नहीं देखती या मैं तो तुम्हें अपना अच्छा दोस्त मांती हूं तो इसका मतलब है कि वह आपके साथ प्यार ब्यार में नहीं रहना चाहती फाइम नमबर दोस्तो यदि आप लड़की से और वह यही नहीं समझ पा रही है कि वह आपको हां कर दे या ना कर दे दोस्तो यदि आप लड़की से अपने दिल की बात कहते हैं और लड़की आप से कहती है कि मुझे प्यार ब्यार में कोई दिल्चत्पी नहीं है या मेरी जिंदगी में कोई और है तो इसका मतलब है कि लड़की चाहती है कि आप उससे इस विसाय पर कोई दुबारा चर्चा ना करें या इस विसाय को लेकर आप उसे बार बार परिशान ना करें दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद